Welcome to all of you. आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ। My self के के एस यादव, और आपका ये जो इंटर्नशिप प्रोग्राम है इसमें आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जब ये प्रोग्राम पूरा होगा तो एक बेसिक आइडिया की बहुत अच्छी जानकारी आप सभी के पास में होगी। पहले तो आप मुझे कंफर्म करिए कि मेरी आवाज़ आप सभी को आ रही है यस या no?
Yes sir.
Yes sir.
Thank you.
Yes sir.
और एक काम और करिएगा, जब मैं ज्वाइन कर लेंगे, जब सेशन स्टार्ट होगा तो एक बार अपने आ, जो चैट बॉक्स है उसमें अपना नाम या हाय हेलो लिख दीजिएगा। नाम तो बाय डिफॉल्ट आपका आ जाता है, तो ये आपकी अटेंडेंस रिकॉर्ड भी बन जाएगी ये, ठीक है ना। तो शुरू करते हैं आज बिना देर किए, बाकी बातें बाद में करेंगे। तो ये मैं डेली सेशन रखूंगा। आज का जो सेशन है सबसे पहले आ, ये सभी के लिए है, चाहे दो वीक हो, फोर वीक हो, सिक्स वीक हो, थ्री मंथ। जो हमारे बारह बेसिक Industrial Training का बेसिक बैकग्राउंड है वो आपको बताना जरूरी है कि आप उसको कैसे आ, काम करेंगे, उसको इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो और उम्मीद करता हूँ सभी लोग को जिनका नाम दें अपना माइक अनम्यूट करके जो भी जानकारी आपके पास में है ज़रूर बताइए। और सेशन ख़त्म होने के बाद हमारे बीच में जो भी एक कन्वर्सेशन हम लोगों ने किया है या जो भी हमने मैंने अपनी तरफ से आप लोगों को डिलीवर किया है वो सारा आपको लिंक के थ्रू रिकॉर्डिंग सेशन आपको मिल जाएगा। तो किसी कारणवश अगर आप लिंक ब्रेक हो गया हो या कम्युनिकेशन आपको प्रॉपर नहीं मिला हो तो don't worry border, इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वो आपको रिकॉर्डिंग सेशन के रूप में मिल जाएगा। और मैं पूरा उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा नहीं, आधा घंटा, चालीस मिनट, पैंतालीस मिनट का ही सेशन रखेंगे ताकि आसानी से रिकॉर्डिंग भी देख सकें और आपको इंटरेस्टिंग भी लगे। तो आज हम शुरू करते हैं डे फर्स्ट डे। मैं पीपीटी की मदद ले रहा हूँ आज। इसमें आ, सबसे पहले हम बात करेंगे आज live net telecom network topology. तो पीपीटी केवल सपोर्ट के लिए रहेगा, एक्चुअल मेरी जो बात होगी तो आ, हम आपसे पूछेंगे, उसी पर हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आ, इस नेटवर्क में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि लाइव टेलीकॉम नेटवर्क होता क्या है, ठीक है। तो मेरे बारे में तो ऑलरेडी कुछ लोगों ने नहीं ज्वाइन किया है इसमें आज के सेशन में, आज चूंकि पहला सेशन है लेकिन लास्ट टाइम हमने इंट्रोडक्शन किया था तो अपने बारे में थोड़ा बहुत तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया था। तो अगेन I repeat कर देता हूँ, for your kind information, I am K K S Yadav, working as a assistant director in IT. मैंने अपना एम टेक कंप्यूटर साइंस में किया है, एम बी एच आर है, M A history electronic and communication में मैंने अपने इंजीनियरिंग की है, diploma in rail transport management है। इसके अलावा हम मैं पूरे नॉर्दर्न इंडिया का एक certified certified internal information security auditor भी हूँ। तो ये सब चीज़ें हैं, मेरे अपना एक्सपीरियंस भी काफ़ी है क्योंकि मैं 1999 से वर्किंग में हूँ। तो मैं अभी दो बच्चे यहाँ भी आए थे, तो आदिति और संगीता, तो मैं भी उस समय बता रहा था कि आप लोग इस दुनिया में, आप में से मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा होगा इस दुनिया में जो आया होगा 1999 में। तब से मैं नौकरी कर रहा हूँ, अच्छा खासा एक्सपीरियंस है मेरे पास में। तो मैं अपने एक्सपीरियंस को आप सभी के साथ शेयर करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आज हम बात करेंगे, अगर मैं आप सभी से पूछूं कि टेलीफोन क्या होता है तो नो डाउट आप लोग बहुत आसानी से बता देंगे। टेलीफोन का मतलब होता है दो लोग आपस में एक दूसरे को कम्युनिकेशन करते हैं, बात करते हैं। मोबाइल आपका हैंडसेट उठाया, डायल किया और एक दूसरे को कॉल किया, दिस इज द टेलीफोन. लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि आईटी में क्या काम किया जाता है तो क्या आप बता पाएंगे? थोड़ा सा मैं आइडिया लेना चाहूंगा, तो मैं जिस जिसका नाम लूंगा वो बता पाएंगे। तो मैं अभी नाम लेता हूँ, दिव्यम, आपको मेरी आवाज़ आ रही है?
Yes sir.
तो थोड़ा आपकी माइक थोड़ी कम आवाज़ आ रही है, थोड़ी की थोड़ा सा माइक बोलिएगा। आ, अगर मैं आपसे पूछूं कि आईटी डिपार्टमेंट में क्या काम किया जाता है, तो अभी मैंने जैसे बताया कि हम एक दूसरे को कॉल करते हैं और बात करते हैं, डायल करते हैं, बात करते हैं। लेकिन आईटी डिपार्टमेंट में क्या काम करते हैं? टेलीकॉम में तो ये हो गया, आईटी डिपार्टमेंट में क्या काम करते हैं? अगर आप कोई कहे कि मैं आईटी डिपार्टमेंट में काम कर रहा हूँ तो इसका क्या मतलब है, वो क्या काम करता होगा?
समथिंग रिलेटेड टू सॉफ्टवेयर या फिर कंप्यूटर रिलेटेड।
कंप्यूटर रिलेटेड आपके दिमाग में आ गया ना, computer related software like this हो गया, ठीक है। ये बेसिक आइडिया है ना आपके माइंड में, लेकिन ये बात सही है या नहीं अभी हम चेक करेंगे।
Yes.
आ, आस्था, आपको मेरी आवाज आ रही है?
Yes sir.
आपको क्या लगता है अगर कोई कहे कि कम, आ, मैं आईटी डिपार्टमेंट में काम कर रहा हूँ तो आपके मेरे आपके माइंड में क्या आएगा?
Uh,
या कल आपकी नौकरी आईटी कंपनी में लग जाए तो आपको हम, क्या लगेगा घर वालों को या आपके आपके दोस्तों को क्या लगेगा, वहां पे जाके क्या काम करोगे? हेलो, आर यू देयर? आवाज नहीं आ रही। अंजलि, आप बताइए।
Uh, yes, sir. Sir, actually, uh, in IT, we mostly work on data, like storing data or working on the collected data.
चलो कोई बात नहीं। देखिए मैं बहुत सिंपल सा सवाल पूछा जिसमें आप लोग इतना बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो गया। देखिए मेरा सवाल पूछने का एक ही उद्देश्य है, जानकारी सभी को होती है लेकिन प्रॉपर तरीके से जानकारी नहीं होना कठिनाई हो जाती है। आप चूंकि स्टूडेंट हैं तो आप कॉपी किताब में तो ऐसे ही लिखेंगे जैसा कि किताबों में बोला जाता है, प्रोफेसर है, नंबर पाना है, ये सब सारी चीजें होती हैं। लेकिन रियल में इंजीनियरिंग है क्या? इंजीनियरिंग एक बेसिकली हम लोगों की लाइफ स्टाइल को इजी बनाने का एक तरीका है, ठीक है। तो हम अपने काम को आसान बनाते हैं। हम दूर थे तो हम एक दूसरे को नंबर किया, बात करने लगे। This is I this is the telecom, ठीक है। लेकिन अब बात करते हैं आईटी के बारे में, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक, ये जो सफर है आज के सेशन में इसी पे बात करूंगा कि टेलीकॉम और आईटी कम्युनिकेशन या आईटी, आईटी बेसिकली केवल आईटी नहीं है, आईटी कम्युनिकेशन पूरा का पूरा कंप्लीट नाम है उसका। देखिए अभी पुराने टाइम में, अभी भी आप उस पीढ़ी में हो, आप अच्छे युग में हो कि आपको ये मालूम है कि अगर आपको मेरे से बात करनी है या मुझे आपसे बात करनी है तो हम एक दूसरे को नंबर डायल करेंगे और बात कर लेंगे। लेकिन दिसंबर 2025 के बाद, आपके बाद की पीढ़ी, आज से दस, आज से मान लीजिए बीस साल बाद, twenty year back, twenty year आगे, सॉरी फ्रंट में चले जाएं और मेरी जगह पे आप यहाँ बैठ के ट्रेनिंग दे रहे होंगे और नए स्टूडेंट का ग्रुप Industrial Training या बीटी मेरे सामने सुन रहा होगा, तो उस समय अगर आप किसी से कहेंगे कि हमारे टाइम में एक नंबर डायल करके लोग आपस में बात करते थे, दे कांट बिलीव, वो भरोसा नहीं करेंगे, क्योंकि नंबर डायल क्या होता है उन्हें मालूम ही नहीं होगा, क्योंकि दिसंबर 2025 के बाद नंबर डायलिंग सिस्टम भी खत्म होने जा रहा है। अभी आ, मैं यहाँ पर हूँ, आप सभी लोग अपने अपनी लोकेशन में है, कोई कहीं भी होगा, घर पे भी होगा, कहीं ऑफिस में होगा, कहीं भी हो सकता है आप लोगों में से। लेकिन मैंने एक मैसेज किया कि मैं तीन बजे क्लास लूंगा, मैं इस टाइम पे सभी लोग आना है, और एक लिंक शेयर कर दिया, तो सभी लोग जुड़ गए। तो क्या हम लोग बात नहीं कर रहे? क्या आप मेरी फोटो नहीं देख रहे? आप मेरी वीडियो नहीं देख रहे? मैं स्क्रीन पर जो दिखा रहा हूँ देख नहीं रहे? हम सभी एक दूसरे की बातें सुने, क्या ये कम्युनिकेशन नहीं है? It is also communication. तो अगेन आई रिपीट, सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट को होता है। मैं भी इलेक्ट्रॉनिक स्टूडेंट था, जब तक मैं पढ़ाई करता था तो मुझे तो कंफ्यूजन था ही, क्योंकि उस समय आईटी तो नई नई शुरू हुई थी, तो कहते पता नहीं कि आईटी में क्या करता है। लेकिन अभी मैंने सवाल पूछा तो कोई खास फर्क नहीं पड़ा है, अभी भी आप लोग का जवाब वही है, ठीक है। IT is nothing, the new version of telecommunication is known as IT. Telecommunication का ही नया नाम आईटी है। और आईटी में आजकल, पहले हम केवल बात करते थे नंबर डायल करके, आज भी हम बात करने के साथ साथ हम एक दूसरे को पिक्चर भेज सकते हैं, वीडियो भेज सकते हैं, लाइव कम्युनिकेशन। अभी जो ये भी हम लोग जो कम्युनिकेशन करें भी आईटी कम्युनिकेशन है, ठीक है। बट आप ये कह सकते हो कि एडवांस वर्जन या न्यू वर्जन जो है टेलीकॉम का वो आईटी। और आईटी को चलाने के लिए तीन चीजों की जरूरत होती है। पहला हार्डवेयर, दूसरा सॉफ्टवेयर, और तीसरा उन सभी हार्डवेयर सॉफ्टवेयर को आपस में जोड़ने वाले नेटवर्क। कैसे जुड़ेगा, ठीक है ना, तब जाके पूरा आईटी कंप्लीट होता है। BSNL एक बहुत बड़ा आईएसपी है, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, यानी बहुत बड़ी आईटी कंपनी है। लेकिन जो प्राइवेट आईटी कंपनी होती है, सॉफ्टवेयर कोई और बनाता है, हार्डवेयर कोई और बनाता है, लेकिन BSNL इन हार्डवेयर सॉफ्टवेयर को आपस में मिलाकर एक नेटवर्क के ऊपर आपस में कम्युनिकेशन कराता है। मैं बैठा हूं, मेरे सामने कंप्यूटर्स हैं, ठीक है, और आपके सामने भी कंप्यूटर्स हैं, ठीक है ना।
हम एक दूसरे को, आप अपने मोबाइल से भी देख रहे हैं तो हम एक दूसरे को, आपके मोबाइल में कोई सॉफ्टवेयर होगा कुछ ना कुछ, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, तो हम एक दूसरे को कम्युनिकेशन कर रहे हैं, तो ये भी एक आईटी कम्युनिकेशन भी एडवांस वर्जन कह सकते हो टेलीकॉम का, ठीक है। तो पहला कंफ्यूजन आपको ये दूर करना है, आईटी कोई कंप्यूटर साइंस नहीं, आईटी कोई सॉफ्टवेयर बनाने वाली कंपनी का नाम नहीं है। आईटी अपने आप में एक बहुत बड़ा टेलीकम्युनिकेशन का नया स्वरूप है। तो जब मैं पढ़ता था तो हम लोग भी सोचते थे क्या ये कंप्यूटर में क्या, हमारा तो कोई लेना देना नहीं है। और जब मेरी नौकरी लगी तो उन्होंने कहा कि नया फील्ड आया है आईटी, आपको आईटी डेवलपमेंट करना है। और ईमानदारी से बताऊं, मैंने अपने इंजीनियरिंग में कंप्यूटर साइंस के हमारे सब्जेक्ट होते थे कि दो दो सब्जेक्ट थे, लेकिन हमने कभी भी इसको सीरियस नहीं लिया। और जब हम फील्ड में जब ये पोस्टिंग करी गई कि भाई आप आ, आपको पूरा का पूरा एक आईटी नेटवर्क डेवलप करना है, तो सबसे पहले टेंशन हो गई कि आईटी का हम तो कंप्यूटर ही ठीक से नहीं करते, तो कम्युनिकेशन कैसे कराएंगे, ठीक है ना। लेकिन वो समय था, धीरे धीरे हम लोगों ने समझा और जाना। जैसे कि मैं आज आपको बता रहा हूँ कि जो हमारा जो कम्युनिकेशन है उसका ही नया नाम आईटी है, ठीक है। तो समझ में आ गया। और फिर मुझे समझ में आ गया आईटी डिपार्टमेंट अलग डिपार्टमेंट नहीं है। हाँ, आप इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के स्टूडेंट हैं तो हो सकता है कि आप आपका फोकस ज़्यादातर नेटवर्क के ऊपर हो या इलेक्ट्रॉनिक सर्किट के ऊपर हो। अगर आप कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हो, आप कंप्यूटर साइंस की बात कर लेता हूँ, भाई वो भी सॉफ्टवेयर बनाते हैं, बहुत सारा सॉफ्टवेयर बनाते हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर बनाना कलाकारी नहीं होती। सॉफ्टवेयर तो आप बना लोगे, बहुत बढ़िया नॉलेज रखते हो, बहुत अच्छे सॉफ्टवेयर बनाते, लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन मार्क यही आएगा कि आपका सॉफ्टवेयर खरीदेगा कौन। सॉफ्टवेयर बना देने से बात नहीं बनेगी ना, सॉफ्टवेयर आप डेवलप कर रहे हैं उसका यूज कौन करेगा। BSNL is the biggest user of the in India of the software. TCS है, बिरला सॉफ्ट है, विप्रो है, महिंद्रा टेक है, ये कुछ कंपनीज के नाम है जिनके पूरे के पूरे सॉफ्टवेयर वो BSNL ही खरीदता है। और उस कंपनी में जो लोग काम कर रहे हैं वो सब BSNL के इनडायरेक्टली एम्प्लॉइज हैं। तो अगर आप कहीं प्राइवेट कंपनी में भी जा रहे हो, क्योंकि BSNL सॉफ्टवेयर डेवलप नहीं करता ना हार्डवेयर, वो तो क्या करता है, एक हार्डवेयर खरीदेगा, एक सॉफ्टवेयर खरीदेगा और दोनों को आपस में कम्युनिकेट करा के ये जो हम बात कर रहे हैं उसकी व्यवस्था करेगा, ठीक है। तो हम use BSNL the big user हो गया, ठीक है। तो होपफुली थोड़ी बहुत आपको आइडिया लग गया होगा कि कम्युनिकेशन का जो नया स्वरूप है उसी को हम लोग आईटी कहते हैं। तो माइंड से पहले एक चीज क्लियर हो जानी चाहिए। दूसरी चीज, अब यहाँ पे मैंने स्क्रीन पे लिखा है, कुछ चीजें लिखी हैं कि आपका ये ऑर्डिनरी डिवाइस और ये सारी चीजें हमने यहाँ पे लिखी हुई हैं, ठीक है ना। ये हम कलर कर दें, ठीक है। ये जो हमने चीजें लिखी है, कलर पूरा आपका ये कलरफुल लिखा हुआ हमने, ये डिवाइस डिवाइसों के ordinary device, intelligent device, smart device, AI device, metaverse device और क्वांटम डिवाइस। ये आज के ज़माने में मैंने जो भी कुछ लिखा है आप सभी को इसकी बहुत अच्छी जानकारी है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं इस सवाल को समझने के लिए मैं पूछने की कोशिश करता हूँ एक क्वेश्चन के रूप में, ज़्यादातर मैं अपने सेशन में ही रखता हूँ ताकि आसानी से सभी को समझ में आ जाए। इसके लिए मैं आ, किसी एक को अनम्यूट करूँगा। अब मैं बोलता हूँ, खुशी, खुशी तोनसीवाल, अनम्यूट प्लीज, और मेरे सवाल को ध्यान से सुनिए। आपको हाँ, आ, आपका एरिया कौन सा है, आपका कौन से शहर से हैं?
Yes, sir. Bangalore.
Bangalore,
Yes.
ठीक है। तो बैंगलोर में तो पंखे इस्तेमाल होते होंगे घरों में,
क्या sir?
Fan fan fan, ठीक है ना।
Yes, sir.
तो मैं उसी पे अ, ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। सपोज कि आज आप मार्केट जाते हैं और एक फैन खरीदने की कोशिश करते हैं, पंखा खरीदने की कोशिश करते हैं। दुकानदार ने कहा आपका स्वागत है और आपका जो पंखा है, excuse me just one hold, Khushi, आ, मैं ये पूछ रहा हूँ, आप पंखा खरीदने गए दुकान पर, आ, दुकानदार ने आपका स्वागत किया और आपसे पूछा कि आप, आपने कहा मुझे पंखा चाहिए, फैन चाहिए। तो दुकानदार ने बोला कि मेरे पास में आ, जो फैन है, एक सिंपल फैन है, एक इंटेलिजेंट फैन है, एक स्मार्ट फैन है और बिल्कुल एक लेटेस्ट मॉडल का एआई पंखा आया हुआ, फैन आया हुआ है। तो मेरा सवाल ये है खुशी कि आप सारे पंखा लुक वाइज सब कुछ एक जैसा है, तो आप कैसे बताओगे <clears throat> कि ये कौन सा पंखा नॉर्मल फैन का है? नॉर्मल फैन के बारे में पहले बताओ। Unmute please.
Um, normal fan would be just an electrical fan that is connected to cables. It would not have any other uh, smart devices or AI tools.
अभी मैं स्मार्ट पे मत आओ, मेरा देखो चीजें देखो, पहले देखो मैं कोई टीचर नहीं हूँ, पहले क्लियर कर देता हूँ। मैं प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस जैसा डेवलपमेंट हुआ, देखो स्मार्ट की लाइन कहाँ पे है इसमें, सबसे पहले मैं इसकी बात में कर रहा हूँ, अभी स्मार्ट का मैं बात ही नहीं कर रहा। अभी मैं इस, अगर कोई चीज ऑर्डिनरी है या सिंपल है तो फैन में सिंपल कहाँ से होगा, तो वो पहले बताओ कि कैसे पहचान लोगे ये पंखा सिंपल है, this fan is a simple.
Uh, it would not, मतलब इसमें और कोई चीजें नहीं होगी. It would just be a normal fan, um, without any external features. मतलब how a normal fan works, just that.
Very बोलना सीखा, बहुत अच्छा लगा, आपने बहुत अच्छा जवाब दिया। अब इसका मैं और एक्सप्लेन करेंगे, एक और किसी से पूछ लेता हूँ। Mahak, Mahak are you there? Unmute and आप भी आंसर दे, आप भी जवाब दे दीजिए।
Yes sir.
आपको क्या लगता है नॉर्मल फैन कौन सा होगा? Unmute please. Mahak are you there? Unmute clear रखिए, क्यों रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, बहुत अच्छे से आवाज आना चाहिए।
Yes sir.
फिर से आपका वो म्यूट हो गया।
Yes sir, normal fan मतलब उसमें कोई भी और दूसरे फीचर्स ना हो, वो नॉर्मल हो। एंड
मतलब जो फीचर हो वो बताओ, जो नहीं हम उसके बारे में नहीं कर, क्या फीचर होगा उसका जो है एक नॉर्मल पंखे में क्या फीचर हो सकते हैं?
आपको पकड़ना है सबसे बेसिक चीज, सबसे बेसिक चीज पकड़नी है। Normal fan is very simple, उसका हर चीज मैनुअल होगी, ऑन ऑफ करना, स्पीड बढ़ाना, रोटेशन करना, everything go to the normal manual. आप उसको ऑन ऑफ करेंगे मैनुअल, उसको स्पीड बढ़ाएँगे मैनुअल, उसका रोटेशन करेंगे manual, everything is the normal, right? ठीक है, कोई कंफ्यूजन तो नहीं, हर चीज नॉर्मल होगी। क्लियर हो गया? ठीक है। अब नीरज आप अनम्यूट हो जाइए।
Yes sir.
अब ये तो नॉर्मल फैन तो समझ में आ गया कि मैनुअल होगा। अब दूसरा फैन रखा इंटेलिजेंट फैन, तो आप इंटेलिजेंट फैन में क्या डिफर हो जाएगा, नॉर्मल फैन में क्या चीज एक्स्ट्रा ऐड कर दी जाएगी, इंटेलिजेंट बन जाएगा?
Yes sir. Sir actually मैं इंटेलिजेंस स्मार्ट में कंफ्यूजन है।
अच्छा चलो मैं इस क्वेश्चन को चेंज करता हूँ। Are you intelligent?
Yes.
मशीनों की बात भूल जाओ, आप इंटेलिजेंट हैं, यस या no?
Yes sir.
Very nice. सभी लोग चैट बॉक्स में लिखें, एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाते हैं। आ, आप सभी लोग इंटेलिजेंट हैं, सभी लोग लिखें, अटेंडेंस अभी लगी नहीं थी, लग जाएगी इसी बहाने। My question is that are you intelligent, yes या नो? प्लीज राइट आंसर फटाफट। यस यस, दिव्यम, ऋषि, महक, सब yes yes, everything going to the yes, very nice. चलो अच्छी बात है, आप मानते यस है। तो नीरज मुझे बताएँ, ऑलरेडी सभी लोगों ने यस बोला, तो आप बताएँ आप यस के क्यों हैं इंटेलिजेंट, क्या फीचर है कि आपको इंटेलिजेंट बोला जाए? अनम्यूट रहिए, कोई दिक्कत नहीं, बोलिए।
Sir like I can time पे काम करना एंड प्रॉपरली करना एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी होना।
आपका ठीक है, चलो। This is quality make you to intelligent, okay, यही कहना चाह रहे हैं ना।
Yes sir.
चलो एक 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 किसी और से पूछ लेते हैं, आ, किस कौन से पूछते हैं, चलो Shailaja, Shailaja are you there? Shailaja are you there? लगता है शैलजा ने अटेंडेंस लगा के गायब हो गई है। भाई मेरी क्लास में पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे की क्लास होती है, ऐसा कोई नहीं करे, क्योंकि यहाँ पे रेड कलर दिखा रहा है, इसका मतलब यही है। It's okay भाई, रिकॉर्डिंग तो मैं दे ही रहा हूँ, तो अननेसेसरी इसमें वो प्रेशर किसी को मैं नहीं दूँगा, दैट will की। ओके हर्षिता,
Yes sir.
यस बताइए, आप इंटेलिजेंट हैं, यस या नो? आपने लिखा यस, क्यों है?
सर मैं मतलब सारे काम कर सकती हूँ।
चलो चलो अच्छी बात है। आ, प्रीति अगले क्वेश्चन के लिए तैयार रहना, आपसे पूछूँगा, माइक को एक ठीक कर लीजिएगा। प्रीति और आदिति फॉर द जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा स्मार्ट पेन ना, तब तक जो मर्जी है सर्च कर लीजिए। चलिए अब मैं आता हूँ।
दोनों लोगों ने बताया, देखिए क्या होता है कि मैं अगर पहले ALTTC की बात करूं, यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे हर तरह के लोगों को ट्रेनिंग दी जाती है। स्टूडेंट को भी हम देते हैं, आईएएस को भी देते हैं, आईपीएस को भी देते हैं, सीमा पे जो काम करते हैं बीएसएफ जवान हुए उनको भी देते हैं, इंटरनेशनल पार्टिसिपेंट आते हैं उनको, हर लोगों को मैं ट्रेनिंग देता हूँ। जैसे बैच होता है मेरा कम्युनिकेशन वैसे हो जाता है। आप स्टूडेंट हैं तो मैं आपकी तरह बात करने लगता हूँ, तो इसी तरह आपकी भाषा में मैं यहाँ पे एक सवाल पूछता हूँ। जब कोई मान लो हमारे ऑफिसर्स है, BSNL के ऑफिसर्स भी यहाँ पे ट्रेनिंग लेते हैं लगातार, तो वो यहाँ पे आ गए और उनसे जब उनका ट्रेनिंग पूरा हो रहा होता है तो मैं उनसे पेपर टेस्ट लेता हूँ। जब मैं पेपर टेस्ट ले रहा होता हूँ तो उनसे मैं एक सवाल पूछता हूँ कि write down five advantage of optical fibre, optical fibre के फाइव एडवांटेज बताएं, ठीक है। और मुझे लगता है सभी लोग जानते हैं ऑप्टिकल फाइबर आज के बारे में, अब तो घरों में भी ऑप्टिकल फाइबर पहुंच गया है। तो पता है क्या लिखते हैं, क्योंकि मैंने पूछा five point of optical fibre, तो लिखते हैं यह सस्ता होता है, ये चोरी नहीं हो सकता, यह सस्ता होता है पहला पॉइंट। दूसरा, ये चोरी नहीं हो सकता, ठीक है, इसका इंस्टॉलेशन आसान है, इसका मेंटेनेंस आसान है, और लास्ट में जो पांचवा पॉइंट होता है वो लिखते हैं high bandwidth long distance communication. इन्होंने पांच पॉइंट लिखा, सस्ता होता है, चोरी नहीं हो सकती, इंस्टॉलेशन आसान है, मेंटेनेंस आसान है। क्योंकि मैंने पांच पॉइंट था इसलिए उन्होंने चार पॉइंट फालतू लिखे। जो एक्चुअल आंसर था high bandwidth long distance communication, लेकिन बाकी चार पॉइंट को आप गलत नहीं कर सकते, लेकिन दिस जो पॉइंट है वो एक्यूरेट नहीं है, वो इससे मैच नहीं करते, उसकी क्वालिटी हो सकती है, उसके क्या कहते हैं उसको गुण कह सकते हो, उनकी क्वालिटी कह सकते हो, दैट is मतलब उसका एक पार्ट हो सकता है, but that is not accurate answer. Accurate answer is only one, high bandwidth long distance communication, right, ठीक है। तो उसी तरह से मैं आपको ये बता दूं कि इंटेलिजेंट में आप सभी ने बताया, अब मुझे उस एक्यूरेट आंसर को देना। मैंने पूछा आप सभी इंटेलिजेंट हैं, यस या नो, ठीक है। जवाब तो सबने कह दिया, सब अपने हिसाब से कहा हम सब इंटेलिजेंट है, बहुत अच्छा लगा सुन के, लेकिन उस एक्यूरेट आंसर को अभी भी देने में नाकाम रहे। मैं कहूंगा गलत नहीं दिया आप लोगों ने, लेकिन उस एक्यूरेट आंसर को नहीं पकड़ पाए, ठीक है ना। एक्यूरेट आंसर कौन होगा? एक्यूरेट आंसर होगा एवरीथिंग इंटेलिजेंट, अगर उसमें दो चीजें होंगी। दो चीजें कौन सी आपकी? पहला सेंस। दुनिया में हर चीज इंटेलिजेंट होगी, चाहे पशु पक्षी हो, चाहे मनुष्य हो, या मनुष्यों के द्वारा, इंसानों के द्वारा बनाया गया कोई भी डिवाइस। पहला सेंस, दूसरा मेमोरी। अगर ये दोनों चीजें हैं तो आप इंटेलिजेंट हैं, नो डाउट आपके पास सेंस है और मेमोरी है। भगवान ने आप सभी को, मैं कुछ कह रहा हूं, मेरी बात को आप सेंस कर रहे हैं और उसको याद भी कर सकते हैं। You are all intelligent. ये गॉड गिफ्टेड होगा कि किसी का सेंसर ज्यादा होगा, सेंस ज्यादा होगा, किसी का मेमोरी ज्यादा होगा, उस हिसाब से उसके यार दोस्त पेरेंट बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है। दोनों ज्यादा हो सकता है इंटेलिजेंट है, लेकिन ऐसा भी तो होता है कि अगर कोई चीज एक ना हो, कहते हैं ना, आप, मैं लगातार बोले जा रहा हूं, आप मेरी बात को समझने की कोशिश नहीं कर रहे, तो मेरे अंदर से खुद ही आवाज आती है नॉनसेंस। होता है कि नहीं होता है? मेरे टाइम में तो बहुत होता था, जब मेरी बात कोई नहीं समझता था, अभी भी नहीं समझता तो कहते बड़ा नॉनसेंस है, बोलता हूँ नॉनसेंस का इनका समझ नहीं रहा, ये भी होता। दूसरा, half mind, it is possible. आप क्या हुआ है कि नहीं सर? आप बोलते हैं अपने किसी दोस्त को कि बड़ा नॉनसेंस है, हाफ माइंड है, क्यों? ये इंसान। तो सेम चीज मशीनों के ऊपर भी अप्लीकेबल है। अब मैंने पूछा नॉर्मल फैन तो सभी ने बताया, मैंने बता दिया कि मैनुअली होगा, लेकिन जो फीचर मैनुअली था अगर उसी पंखे के अंदर एक सेंसर और एक मेमोरी चिप लगा दी जाए तो यही चीज रिमोट से कंट्रोल होने लगेगी। रिमोट के माध्यम से अपने पंखे को ऑन ऑफ कर सकते हैं, रिमोट के माध्यम से अपने पंखे की स्पीड बढ़ा सकते हैं, उसकी स्पीड रोटेशन कर सकते हैं, उसका जो भी रोटेशन है वो कार्य से कर सकते हैं। This is the intelligent fan. Hopefully कि आप सभी को समझ में आ गया। घर में, आपके घर में जो टीवी है वो सब इंटेलिजेंट है, उसमें रिमोट के द्वारा आप उसके चैनल बदलते हैं, सारी चीज करते हैं। एसी है रिमोट के द्वारा, दैट इज इंटेलिजेंट. ठीक है, यहाँ तक तो हो गया आपका। अब जो नेक्स्ट चीज है, this is the smart device, this is a smart device. ठीक है, तो again okay, I think break हो गया था, मैं दोबारा से शेयर कर देता हूँ। ओके, मैं अब बात करूंगा इस पे स्मार्ट डिवाइस। ठीक है, तो स्मार्ट डिवाइस में क्या होगा ये हम बात करेंगे। इंटेलिजेंसी तो आपकी बात हो गई, इंटेलिजेंसी में कोई डाउट कि आपका जो वो है सेंस और मेमोरी दोनों चीजें होंगी। अब मैं कहूंगा स्मार्ट, तो मेरा पंखा स्मार्ट कब होगा इसके बारे में बाद में बात करेंगे। वो फुल्ली की इंटेलिजेंट का मतलब सभी को समझ में आ गया होगा। ठीक है, अगर मैं अब बात करूं प्रीति, अनम्यूट, अब आपका नंबर आ गया है।
यस
इंटेलिजेंस समझ में आ गया आपको? Everything is the control by the remote.
हाँ sir.
अगर डिवाइस की बातें करें, सेंसर और मेमोरी चिप लगा दो, ऑन ऑफ करना सब कुछ हो जाएगा। आप सभी लोग इंटेलिजेंट है, नो डाउट। अब my next question, are you smart? बाकी सभी लोग चैट में आंसर दें, ऑल आर स्मार्ट, यस या नो? इसका भी देख लेते हैं।
Yes sir.
इंटेलिजेंट तो हो गए प्रीति, यस आप बोलिए, आपको ताकि टाइम बचेगा, बाकी को मैसेज करने दीजिए। अभी लिख रहे हैं यस यस, ठीक है भाई, वही पूछते हैं। यस प्रीति, यस, आपकी आवाज नहीं आ रही है, बोलिए।
हाँ सर।
इंटेलिजेंट हैं आप, नो डाउट।
हाँ।
कम ज्यादा होना ये तो आपके दोस्त बताएंगे, भगवान बताएंगे, अपने आप सब पूछेंगे, ठीक है ना, वो तो गॉड गिफ्टेड होता है, उसमें आप कुछ नहीं कह सकते।
हम्म,
लेकिन आप स्मार्ट हैं, यस या नो?
क्वेश्चन मार्क आ गया। यस अभी पूछते तो चैट में लिखते हैं आप यस। देखिए जो भी मन में आए जरूर बोलना है, आपको बताना है।
मतलब
देखो इंजीनियरिंग का सबसे अभी चलो इसी में समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। चलो मैं ही बोल देता हूँ, टाइम का बचत होगी। चलिए तो कोशिश करिए आप लोग भी कि बोले, और अभी मैं जो कहूँगा इसलिए आ, <clears throat> देखिए आप लोगों को मुझे लगता है कि आज के ज़माने में इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना पहले की तुलना में बहुत आसान है, और उतना इम्पोर्टेंट भी अब लोग नहीं देते हैं जितना मेरे टाइम में होता था। 1994 और 1995 के बारे में बात कर रहा हूँ, जब मैंने अपना पढ़ाई पूरा किया इंटरमीडिएट का और मैंने एडमिशन के लिए अप्लाई किया। उस समय क्या होता था कि अलग अलग कॉलेज अलग अलग एडमिशन कराते थे। आईआईटी के कुल टोटल सीट्स थे आठ हज़ार, sorry eight hundred only. Total India में एक आदमी को, मतलब जैसे मैं था तो पूरे इंडिया में मेरे पास में केवल सब इंजीनियरिंग कॉलेज मिला देते थे ना, तो यूपी का बंदा है, बिहार का बंदा है, पंजाब का बंदा है, तो उनको केवल दो हजार तीन हजार सीटों के बीच में ही सीटें मिलती थी। पूरे इंडिया में इतनी कम सीटें हुआ करती थी। तो मैं तो यूनिवर्सिटी ऑफ रुड़की, जो आजकल आईआईटी रुड़की के नाम से जाना जाता है, अपना सेपरेट एग्जाम कराती थी। उस समय आईआईटी अलग एग्जाम कराता था, आईएसएम धनबाद अलग कराता था, आपका ए, कुछ और भी थे, एम एन आर बोलते थे पहले हमारे, मैंने जो एम एन आर एग्जाम दिया था जो आजकल एन आई टी के नाम से जाना जाता है। तो मैंने जब एग्जाम पास किया, यूनिवर्सिटी ऑफ रुड़की की मैं बात कर रहा हूँ अभी, पास करने के बाद कॉलेजों को उस समय जानकारी नहीं होती थी, तो सभी कॉलेज सभी को कॉल करते थे एक बार कि आ जाओ, एडमिशन लेना है कि नहीं लेना है, आपका सिलेक्शन हो गया है। और चूंकि मैं भी चार पांच पेपर देता था, आईटी का भी दिया, रुड़की का भी दिया, एमएनआर का भी दिया, आईएसएम धनबाद का भी दिया, ठीक है, हमने कम से कम दस बारह इंजीनियरिंग कॉलेज अलग अलग जो उसमें पॉसिबल थे हमने पेपर दिए। तो रिजल्ट सबका एक साथ आता नहीं था क्योंकि पेपर भी अलग होते थे, अलग टाइम पे होते थे। तो मेरा जब रिजल्ट डिक्लेयर हुआ, मैं यूनिवर्सिटी ऑफ रुड़की में सिलेक्शन हो गया, तो मैंने वहां पे गया तो कॉलेज यूनिवर्सिटी ऑफ रुड़की क्या किया, वो या कोई भी कॉलेज हो, वो क्या करते थे सभी को पहले दिन इकट्ठा बैठाते थे, क्योंकि उनको इस बात को बिल्कुल भी आइडिया नहीं होता था कि कितने बच्चे आएंगे और एडमिशन लेंगे। ठीक है, तो मैं भी गया और मैं क्लास में आके आपका बैठ गया। जब मैं क्लास में आया, और उस समय इंजीनियरिंग एक बहुत कठिन परीक्षा होती थी, पांच लाख बच्चे पेपर देते थे और सिलेक्शन केवल मुश्किल से नब्बे सीट, तो सोचिए कि कितनी बड़ी बात होती थी। तो सिलेक्शन होके हम गए और वहां पे बैठे, सारे ब्रांचों को लोगों को बैठा हुआ था, और हम आज आज तो बड़ी अच्छी बात है कि आप अगर एडमिशन लेंगे तो हो सकता है कि दो दोस्त हैं एक ही कॉलेज में एडमिशन मिल जाए, लेकिन मेरे टाइम में तो मतलब ही नहीं बनता था। एक इंडिया, एक नॉर्थ का होता था, एक साउथ का होता था, एक ईस्ट का होता, सब अलग अलग लोकेशन के लोग होते थे। तो क्लास में जब हम जाके बैठे तो मेरी एक आदत है, मैं हूँ बनारसी आदमी, ठीक है ना, बनारस का पैदा हुआ हूँ, बनारस का रहने वाला हूँ, तो मैं बनारसी हूँ। तो बनारसियों की खासियत है, ठीक है ना, वो पहले मेजर करते, मेरे अंदर है, दूसरों का मुझे नहीं पता, ठीक है। तो मैं क्लास में पीछे बैठता था, बैक बैक बेंचर था, टॉपर था मैं भी। देखो यूपी बोर्ड का मैं टॉपर भी रहा हूँ, आपको भी बता दूँ, हाई स्कूल इंटर का मैं यूपी बोर्ड का टॉपर हूँ, ठीक है। तो मैं तो एक तरह से, और मुझसे उसमें उस समय पूछा भी जाता था इंजीनियरिंग से कि जब बच्चे हाई स्कूल इंटर पास करते थे तो उनसे पूछते थे कि आप बड़े होके क्या बनोगे, आपने तो टॉप किया। तो उस समय कोई बच्चा ये नहीं कहता था कि मैं आईएएस बनूँगा, आईपीएस बनूँगा, वही कहता था मैं इंजीनियर बनूँगा या डॉक्टर बनूँगा, दो ही चीज बोलते थे वो, ठीक है। क्यों? इनकी वैल्यू बहुत ज्यादा थी, ठीक है। मैं नहीं बोला मैं इंजीनियर बनूँगा, ठीक है, <laughs> मुझे नहीं पता था इंजीनियरिंग की कंडीशन वापिस चेंज हो जाएगी, ठीक है। फिर बाकी जो दूसरे साइड के लोग होते थे वो आईएएस की तैयारी करते थे, जो भी कोई एक आध दो इंजीनियर जो जिसकी नौकरी नहीं लगती थी वो आईएएस की तैयारी कर लेता था, अदरवाइज सबका फोकस इंजीनियर और डॉक्टर बनने में रहता था, ठीक है। तो मैं क्लास में बैठा हुआ था, मेरे बगल में एक साउथ इंडियन थे, मिस्टर डी सतीश बाबू, उनका नाम मुझे अच्छे से याद है, ठीक है। वो अभी भी हमारे साथ ही काम करते हैं, लेकिन अभी हैदराबाद में है वो, ठीक है। उनको हिंदी बिल्कुल नहीं आती, they have not aware about Hindi, बहुत ही रेयर आती थी, थोड़ी बहुत अदर बहुत, लेकिन हमारे साथ रहते थे, हमने सिखा दिया, क्योंकि मेरी मातृभाषा है, मैं भी आप लोगों को उसी भाषा में पढ़ाने की कोशिश करता हूँ जो सभी को समझ में आ जाए, ठीक है। दैट इज लोकल लैंग्वेज है, दैट ओके। तो मैं बगल में बैठा था और क्लास में मैंने एक चीज ऑब्जर्व करी, क्या ऑब्जर्व करी कि जब तक फैकल्टी नहीं आई, और मेरे जब मैंने जब क्लास में आया था तो करीब चालीस बच्चे आ चुके थे, नब्बे का सीट था टोटल एल टी रुड़की का, और चालीस बच्चे आ चुके थे। तो आपके साथ भी ऐसा घटना घटी होगी। तो मैंने ये देखा कि क्लास में एक बच्चा ऐसा था, एक स्टूडेंट ऐसे थे, दो थे, वो सीट पे खड़ा होके ना कभी किसी सीट पे जाके बात करते थे, कभी हर सीट पे जाके बात करते थे, ज्यादा बात करने की कोशिश करते थे। मेरे अंदर से एक आवाज आई, बड़ा ओवर स्मार्ट बन रहा है। होता होगा आपके साथ में, कहीं नहीं होगा ना, दस लोग होंगे अब क्लास में, कोई ना कोई एक ऐसा होगा जो उछल उछल के बात करने की कोशिश करता होगा, तो अंदर कहते बड़ा ओवर स्मार्ट बन रहा है। वैसे ही मेरे बगल में जो दी सतीश बाबू थे, मैं उनके बारे में बोलना चाहूँगा, वो इतने चुप थे, वो किसी से भी बात नहीं, नो डाउट वो भी एग्जाम पास करके आए थे, इंटेलिजेंसी में कोई क्वेश्चन मार्क नहीं था, आल जितने भी थे से सबने कठिन परीक्षा पास की थी, आए थे, किसी के इंटेलिजेंसी में कोई शक नहीं। लेकिन चूँकि वो इंडियन हिंदी ठीक तरीके से नहीं जानते, तो मैंने उनसे पूछा, उनका स्वभाव ऐसा था, मैंने भाई you come from which which location, आप कहाँ से आए हैं, ठीक है। तो बिल्कुल शक्ल ऐसी बना दी, शक्ल बनने मेरे अंदर से बड़ा ही घोंचू है यार, बात ही नहीं करता।
ठीक है ना। डफर बनारस में बोलते हैं, बड़ा घूंचू है, डफर, ठीक है ना, ये शब्द है, ठीक है। आंसर इज हियर. ये मैंने एग्जाम्पल क्यों लिया? स्मार्ट, अगर आप कम्युनिकेशन की बात करें, स्मार्ट डिवाइस का मतलब होता है इंटेलिजेंट तो रहेगा ही रहेगा, इसमें क्या ऐड हो गया? प्लस कम्युनिकेशन, तब आपको स्मार्ट कहलाएँगे, ठीक है ना। और आप सभी को स्मार्ट बनना है, ओवर स्मार्ट नहीं बनना है और डफर अब नहीं, नहीं बनना है, ठीक है ना। मैंने प्रीति से बोला ना भी कि आप भी बोलिए, सभी बोलिए, आप इस बात को भूल जाओ, कम बोलना है ज्यादा बोलना है। आप ये बोलो नपा तुला, जितना शब्द है नहीं बोलोगे तो आपको डफर समझेंगे, डरपोक समझेंगे और आपको दबा देंगे। ज्यादा बोलोगे, मैं बहुत चपर चपर बोलता है यार, इसको नहीं रखना, ये बेकार है। इसलिए आपको स्मार्ट बनना है, ठीक है ना। होपफुली कि ऑल आर क्लियर. और अगेन मैं आपको रिपीट करता हूं कि आप, जो हमारा पंखा है, अब ये स्मार्ट कब होगा? पंखे के अंदर इंटरनेट से जोड़ने की व्यवस्था कर दिया जाए। आप सभी लोगों ने सुना होगा IoT, internet of thing, IoT internet of thing. सभी डिवाइसों को इंटरनेट के द्वारा जोड़ दें, तभी आप दुनिया के किसी भी कोने में रहेंगे, अपने डिवाइस को कंट्रोल कर पाएँगे। मैं यहाँ पे हूं, मेरा पंखा स्मार्ट है, तो मैं अपने पंखे को घर के इंटरनेट से जोड़ दूँगा, तो मैं अमेरिका में भी रहूँगा ना, अपने पंखे को बंद ऑन ऑफ कर सकता हूँ। This is communication of the devices in any location of the world, this is smart, ठीक है। 5G कुछ नहीं है, अभी आपने सुना 5G आ गया, आप जिसको जानकारी नहीं है वो 5G सोचता है बहुत बड़ी चीज है। चलो आप लोगों ने सिम भी बदल दिया होगा, कोई फर्क महसूस आया होगा? बिल्कुल महसूस नहीं आया होगा किसी को। ओके, तो ये आपका स्मार्ट होगा, सभी को स्मार्ट बनना है। मैं आपको एक वीडियो दिखाऊँगा जिसमें आपने हो सकता है वीडियो देखा हो आप लोगों ने, लेकिन इससे आपको 5G के बारे में आइडिया लग जाएगा। 5G नथिंग द आपका जो कम्युनिकेशन का नेक्स्ट लेवल है, जिसमें सभी डिवाइसों को आपस में जोड़ने की व्यवस्था की गई है, इसलिए हमने उसको 5G दिया। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनका फोन अपडेट करके कह दिया गया होगा 5G, लेकिन क्या आप में से कोई ये बता सकता है, अगर किसी का 5G सिग्नल आ रहा है और ये बता सकता है कि 4G और 5G में क्या डिफरेंस महसूस किया, तो उनका स्वागत है। एनीवन, कोई है आप में जिसके पास 5G की वो है? कोई है तो बता दीजिए, मैं आपको बताता हूँ, वीडियो एक शेयर करता हूँ। क्यों भाई नीरज, आपके पास मोबाइल फोन में कौन सा सिग्नल आता है नीरज?
Sir 5G.
तो आपका 4G जब यूज कर रहे थे और 5G में क्या डिफरेंस महसूस किया, कुछ महसूस है आपको? साइकोलॉजिकल नहीं, रियलिटी बतानी है आपको।
Not really sir.
नहीं नहीं ठीक, क्योंकि ये सिर्फ लाइक वो बनाया गया था, बेवकूफ बना दिया लोगों को, ठीक है ना। एक वीडियो मैं शेयर कर रहा हूँ, इसको आप लोग देखिए और इसके बाद में हम लोग जो मैंने अभी तक जो डिस्कस किया ना, वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी।
आने वाला समय 5G का है, यानी मोबाइल नेटवर्क का पांचवां जनरेशन, और ये पहले के मोबाइल नेटवर्क से बिल्कुल अलग होने वाला है।
1G was about the analog phone, allowing us to make
1G ने हमें एनालॉग फोन दिया ताकि हम एक दूसरे को कॉल कर सकें। 2G के आने से मैसेज भेजना और वॉइस रिकॉर्ड करना मुमकिन हुआ। 3G smartphones और डिजिटल ब्रॉडबैंड सर्विस के आसान इस्तेमाल के बारे में था। 4G ने इन सभी चीजों के लिए तेज स्पीड दी, लेकिन 5G पृथ्वी से मंगल जाने जैसा है। ये सिर्फ तेज ही नहीं बल्कि बिल्कुल अलग दुनिया है। इस दुनिया में मशीनें एक दूसरे से बातें करेंगी, आपसे बातें करेंगी।
In which machines will be talking to each other and talking to you.
ये मुमकिन करने के लिए कई एंटीना लगाने होंगे, हर जगह एंटीना लगाने होंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि एक साथ लाखों नई डिवाइसेस कनेक्शन के इंतजार में हैं, ताकि वो आपस में बातें कर सकें, एक दूसरे से तालमेल बिठाकर फैसले ले सकें और हमारी जिंदगी आसान बना सकें। इतनी आसान जितनी आप शायद आज सोच भी नहीं पाते हैं।
TV off, lights off. TV off, lights off.
ये आपको अपने घर में बिजली की खपत कंट्रोल करने में मदद करेगा। ये आपके फ्रिज को ये फैसला करने में हेल्प करेगा कि आपके लिए सब्जियां कब ऑर्डर करनी है, ताकि एक सेल्फ ड्राइविंग ट्रक उन्हें डिलीवर कर सके। बर्तन और कपड़े कब धोने हैं ये भी आपका डिश वॉशर और कपड़े धोने की मशीन खुद से समझ जाएंगे। अभी हमें अपनी मशीनों को इंस्ट्रक्शंस देने होते हैं। 5G की दुनिया में मशीनें आपसे राय लेंगी या खुद ही आपस में डिसीजन ले सकती हैं। जब मशीनें ऐसी हो जाएंगी तो इंसानों के काम नियमित तरीके से होने लगेंगे। सड़क पर चलते समय आपकी गाड़ी सोच रही होगी, किसी बिल्डिंग या किसी सड़क पर चलती साइकिल के पास से गुजरते समय आपकी गाड़ी आसपास सभी सेंसर्स से कनेक्ट रहेगी, उस ट्रैफिक लाइट से भी जो काफी दूर हो और जिसे आप देख भी नहीं सकते। सब कुछ आसान हो जाएगा।
It's going to be completely
5G इन डिवाइसेस को बहुत तेज स्पीड देगा, लेकिन स्पीड के साथ कनेक्शन में एक स्थिरता भी जरूरी है, क्योंकि ये डिवाइसेस लगातार अलग-अलग एंटीना से कनेक्ट होते रहेंगे, खासतौर पे तब जब आप तेजी से गुजर रहे होंगे। लेकिन कितनी स्पीड तक ये कनेक्शन स्टेबल रह सकते हैं? ब्लू वायरलेस नाम की कंपनी यहाँ टेस्ट करने की कोशिश कर रही है कि अगर आप किसी ट्रेन में बैठे हैं और उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है तो क्या वहाँ 5G network सही तरीके से काम कर सकता है और क्या एक सुपर फास्ट इंटरनेट दे सकता है। दुनिया भर में ऐसे एक्सपेरिमेंट्स किए जा रहे हैं। अमेरिका में वेरिजॉन नाम की कंपनी कुछ शहरों में ट्रायल कर रही है। ट्रायल बहुत छोटे एरिया में किए जा रहे हैं। नेटवर्क की स्पीड तो बहुत तेज।
ओके, ये अभी आपको थोड़ा वीडियो पुराना हो गया क्योंकि अब थोड़ा सा 5G मार्केट में आ गया, तो आगे का वीडियो मैंने स्टॉप कर दिया है। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा 5G is nothing, 5G इसमें सारे डिवाइसों को जोड़ने की व्यवस्था की गई है, ठीक है ना, दैट इज. अभी जो नेक्स्ट मैं बात करता हूँ इसमें कि आपका यहाँ तक तो कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, स्मार्ट डिवाइस तक क्लियर हो गई, ऑल आर क्लियर, मैसेज के द्वारा बताएं, अब तो कोई दिक्कत नहीं है। जो मेरा फैन है, स्मार्ट फैन कब होगा? जब वो इंटरनेट से जुड़ जाए, कम्युनिकेशन, और सभी को भी स्मार्ट बनना है, राइट, क्लियर हो गया, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट आपका आता है, जो लेटेस्ट पंखा हमने बोला लास्ट वाला एआई डिवाइसेज, ठीक है। तो अब मैं पूछूंगा एआई के बारे में, तो कौन बताएगा, कौन सा रह गया, चल जाएगा तो अभी आया ही नहीं अभी तक। हर्षिता, दिव्यम, आस्था, आस्था आप बताइए एआई डिवाइस क्या हो सकता है, एआई पंखा क्या होगा, यस बताइए, ये तो नाम भी सुना होगा आपने
Yes sir.
तो
Sir AI fan में हम स्पीड कंट्रोल का वो खुद डिटेक्ट कर लेगा सेंसर लगा के।
बहुत बढ़िया। अगर मुझे और बताओ, यस यस बोलिए।
और सर और इसमें स्मार्ट कंट्रोल होगा ताकि हम फोन से ही कंट्रोल कर पाए।
वो तो स्मार्ट वाला हो गया, डिफरेंस समझ गया ना, स्मार्ट तो वही हो गया।
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir.
ये यहाँ तक का देखो डिफरेंस समझना बहुत जरूरी है। इसमें कोई चीज मैनुअल था, इसमें सेंसर और मेमोरी लगा देता कि रिमोटली हम चीज को कर सकते थे, इसमें हमने इंटरनेट से जोड़ लिया तो स्मार्ट हो गया। अब ये तो चीजें तो रहेंगी बाय डिफॉल्ट इसमें। अब इसमें आपने बहुत अच्छी बताया, मैं आपको एक शब्द बोलना चाहूंगा, आपने बहुत अच्छा बताया। अगर अभी मुझे नौकरी देने की पावर होती ना तो मैं अभी सेलेक्ट कर लेता आपको। ये बहुत कम लोग होते हैं, वो गलत सही का मुझे नहीं पता, लेकिन आपने जो भी सोच के बताया बहुत सही बताया, आपने बड़ी अच्छी चीज बताई है और इस चीज को मैं और प्लान करूंगा कैसे। आ, ये बहुत ही डेंजरस चीज भी है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट देखने में नाम में बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा सब कुछ चल रहा है, सब कुछ यही कर लो, लेकिन है बड़ा डेंजरस। एक चीज बताता हूँ, और मैं आप सभी को भी बताता हूँ कि मैं साइबर फॉरेंसिक का एक मेंबर भी हूँ। जब भी कोई घटना घटती है तो दिल्ली पुलिस में तो वो हमारे मुझे मोबाइल हैंडओवर कर देते हैं या उस तरह की कभी चेक कर देते हैं, भाई ये क्राइम हुआ था तो इस मोबाइल को देख के बताइए कि जिस बंदे ने यूज कर रहा था मोबाइल, उसका विचार क्या है, उसकी सोच क्या है, वो क्या देखता था। चाहे मोबाइल कैसे भी नष्ट कर दो, हर चीज हम, मैं कहता हूँ आप अपना मोबाइल फोन मुझे के लिए पाँच मिनट दो मिनट के लिए दे दो, तो मैं आपके मोबाइल फोन को देखकर मैं बता दूंगा कि आप लोग क्या सोचते हो, क्या देखते हो, आपका दिमाग कहाँ तक चलता है। सिर्फ पांच मिनट की देनी है। ये आजकल इतना वो क्यों क्यों पॉसिबल है? ड्यू टू द एआई, क्योंकि आपका सभी का फोन एआई बेस्ड हो चुका है। तो उसका आ, इसका एग्जाम्पल मैं थोड़ा सिंपल भाषा में समझाऊंगा। यूट्यूब, यूट्यूब तो सभी जानते हैं, अभी हम लोग देख रहे थे वीडियो यूट्यूब, ठीक है। यूट्यूब अगर मैं बात करूं सन दो हज़ार तेरह चौदह की बात करूं, अगर मैं 2013 की बात करूं, उस समय अगर आपने एक लैपटॉप खरीदा होता और यूट्यूब खोल रहे होते और नया जीमेल अकाउंट बनाते, ठीक है ना, नया लैपटॉप खरीदा, यूट्यूब खोला, एक नया जीमेल अकाउंट बना, तो जो यूट्यूब का पहला पेज खुलता वो बिल्कुल वही खुलता जो यूट्यूब ने प्रोग्रामिंग के दौरान या जो भी सबको डिस्प्ले करने के लिए दिखाया गया होगा। आपने कंप्यूटर साइंस के बच्चे हैं तो अगर वेब टेक्नोलॉजी बना लिया होगा या पढ़ लिया होगा तो उनको मालूम होगा कि जो पेज पर डिस्प्ले किया जाता है वो ऐसे ही आ जाता है। दैट ये कब की बात है? 2013 की। आज की बात करें, सेम नया लैपटॉप खरीदा, जीमेल अकाउंट नया बनाया और यूट्यूब खोलते हैं पहली बार। जब फर्स्ट टाइम यूट्यूब खोलेंगे, डिवाइस नया है, आपका लैपटॉप नया है, आपका ईमेल आईडी नया है, और आज हमारा जो यूट्यूब सर्वर है वो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों मैनर में उसके अंदर एआई फीचर इनबिल्ट कर दी गई है, दोनों मैनर में एआई फीचर इनबिल्ट कर दी गई है, ठीक है ना। तो उस केस में क्या होगा? उस केस में ये होगा कि आज आपका फीचर इनबिल्ट है तो जब आप पहली बार खोलेंगे तो पहली बार जो यूट्यूब का पेज खुलेगा बिल्कुल वही खुलेगा जो यूट्यूब ने डिफाइन किया। लेकिन आप में से हो सकता है कोई ऐसा हो जिसे किशोर कुमार के गाने पसंद हो, कोई ऐसा हो सकता है जिसे सोनू निगम के गाने पसंद, किसी को क्रिकेट खेलना पसंद हो, तो आप सर्च करना शुरू करेंगे। आप जो ना, चूंकि यूट्यूब मेरा आपका वो हो गया है, एआई बेस्ड सेंसर है, तो ऑटोमेटिकली वो सेंस करेगा और सेंस करते ही समझ जाएगा कि ये जो पर्सन है मिस्टर नीरज, इन्हें किशोर कुमार के गाने ज़्यादा पसंद हैं, आदिति इन्हें कंप्यूटर गेम खेलने में ज़्यादा अच्छा लगता है, हर्षिता इन्हें आ, कुछ प्रोग्रामिंग बनाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। सबकी अपनी अपनी चॉइस होती है, ठीक है ना। तो अपने सेंस कर देगा और अगली बार जब खोलोगे ना तो जो फ्रंट पेज है वो बिल्कुल वही डिफाइंड नहीं खुलेगा, वो अलग से खुलेगा, बाकायदा रिकमेंडेड वीडियो और जो लास्ट वीडियो खोला सारा मिल जाएगा। और चूंकि ये सब जी जीमेल यानी जो हमारा जी गूगल का अकाउंट है वो भी आपका सेम बेस है, तो ऑटोमेटिकली वो भी सेंस करके सारी चीजों को अटैक कर लेता है। तो अगर जीमेल से क्या क्या जुड़ा, आपका इंस्टाग्राम जुड़ा है, जितने भी सोशल प्लेटफॉर्म है, और दुनिया में चाइना को माइनस कर दो तो 96 परसेंट ईमेल आईडी जो है आपका वो जीमेल मिलेगा। आप भी सबने जीमेल पे ही बनाया होगा, कॉलेज का माइनस कर दो जो पर्सनल होगा सबने जीमेल पे बनाया होगा, नो डाउट, ठीक है। और उसी जीमेल अकाउंट का इस्तेमाल करते हुए आप सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जो भी आपके पास पॉसिबल है कम्युनिकेशन इंटरनेट के दुनिया जुड़ने में आप जुड़ जाते हैं। तो नो डाउट कि अगर एक पे भी आपने कोई चीज़ खेला और कोई कहता है कि मेरे मोबाइल में पता नहीं क्या फालतू के वीडियो आ रहे हैं या ये सब चीज़ें आने लगी हैं, तो गलत बोलता है, कहीं ना कहीं आपके मोबाइल के द्वारा उन चीज़ों को खोला गया है और देखा गया है, ठीक है ना। तो ये आपका बेसिकली वो है। तो अभी ये चार चीजें मैंने बहुत अच्छे से आपको बताने की कोशिश की है, होपफुली की समझ में आ गया। तो जो आदिति का इंफॉर्मेशन था उसकी खासियत क्या थी, उसका आंसर क्या था? एआई का मतलब है auto sense and self learning, अपने आप से सेंस करेगा और लर्न कर जाएगा, ठीक है ना। अब इसको मैं डिटेल कर रहा हूं। पहले सेंस करेगा अपने आप और लर्न करेगा। पहले तो क्या, पहले इंटेलिजेंट में क्या था, मैनुअली हम सेंस कराते थे, सेंस करो, लेकिन इसमें क्या करें, अपने आप सेंस करेगा और लर्न कर जाएगा। अब एक कंप्यूटर प्रोग्राम बनाने वाले के ऊपर है कि सेंस और लर्निंग के बीच में कितनी बार रिपीटिशन रखा। हो सकता है कि पहले ही सेंस में लर्न कर जाए, हो सकता है कि बार बार कम से कम दो सेंस करे तब लर्न करे, ठीक है ना। तो मैं अगर पंखे के बारे में बात करूं तो अगर मेरा पंखे के अंदर एआई फीचर डाल दिया जाए, सॉफ्टवेयर उसके हार्डवेयर में भी या सॉफ्टवेयर में भी, तो मान लीजिए कि नीरज है, ठीक है, नीरज ने पंखा ऑन किया, ठीक है, और नया पंखा खरीदा और घर में ऑन करके बैठ गए, वो भी एआई फैन। अब रात को दो बजे ठंड लगी, ठीक है, और इन्होंने पहले दिन का दिन है, पहले ही पंखा यूज किया, दो बजे ठंड लगी तो इन्होंने पंखे को बंद कर दिया और सो गए। अगले दिन आप चूंकि इंटेलिजेंट फैन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट फैन है, तो अगले दिन आप पंखा क्या करेगा, सेंस करेगा। अगर प्रोग्रामिंग में टू सेंस है तो अगले दिन फिर अगर मान लो नीरज ने फिर पंखा चला और रात को दो बजे बंद किया, तो सेंस करके इस बार लर्न कर लेगा और इंप्लीमेंट कर देगा। तीसरे दिन ऑटोमेटिकली आपका पंखा ऑन होगा, जब आप दो बजे रात को ऑटोमेटिकली पंखा एक मैसेज देगा और अपने आप अगर मैनुअली रोकना चाहोगे तो रोकोगे, नहीं तो फिर वो क्लोज हो जाएगा। तो ये होता है आर्टिफिशियल। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट कभी भी हंड्रेड परसेंट इंप्लीमेंट नहीं कराना है। जितने भी आपके रोबोटिक सिस्टम उनको दिया गया है, जहाँ पे कुछ एजुकेशन क्षेत्र हैं, कुछ ऐसी जहाँ फीडिंग है जहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑटोमेटेड नहीं होना है, वहां पे उन्होंने इसको इम्प्लीमेंट करने की परमिशन दी गई है। कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं करा जाए, नहीं तो बहुत बुरा हाल होगा, मशीनें बातें करेंगी, ट्रेनिंग लेंगी और आप काम कर रहे होंगे, ऐसा दिन भी आ जाएगा। रोबोट मूवी मुझे लगता है आप सभी लोगों ने देखा होगा, ठीक है। तो यानी कोई क्वेश्चन, यानी कोई डाउट आज के सेशन में, बाकी मैं दो के बारे में कल बात करूंगा। Have you any question, any doubt you can ask, कोई कंफ्यूजन?
इसकी रिकॉर्डिंग मैं आप सभी को शेयर करूंगा और आप लोग, अ, उम्मीद करता हूं कि कोई कन्फ और सभी लोग, अ, इसको एक रिवीजन बताएंगे। आज मैंने जो वीडियो है इसको देख लीजिएगा, कल मैं बोलूँगा इसको, अ, कोई भी सिर्फ दो से तीन मिनट के अंदर रिवाइज करेगा कि मैंने क्या बोला था। बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाना सेशन के बारे में, ठीक है ना। वो नाम वो कल ही पता चलेगा और सभी को मैं इसको कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। तो इसका recording session I will be share in your group. और एनी क्वेश्चन एनी डाउट, और आप में से किसी को, आ, वो भी चाहिए था, ज्वाइनिंग रिपोर्ट भी चाहिए था कॉलेज को देने के लिए, तो आप मुझे वो मैसेज कर सकते हैं, मैं उसको दे दूंगा ज्वाइनिंग, ठीक है। जी joining, thank you,
Thank you sir. Thank you sir.
thank you.
Thank you.
Okay Shailaja, where are you? आप कहाँ थे?